नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel exam learner में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग RO/ARO यानी कि समीक्षा अधिकारी और सहायक समीक्षा अधिकारी का संपूर्ण उत्तरकुंजी देखेंगे, पेपर टू यानी कि सामान्य हिंदी का। यह आपका set-D है। तो दोस्तों जिनका भी set-D होगा वह आप इसे जो है मिला सकते हैं। तो चलिए देखते हैं। तो पहला जो प्रश्न आपसे पूछा गया था इसमें कि परिवाह का तत्सम रूप क्या होगा, तो इसका सही जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी होगा, परिवाह का तत्सम रूप हो जाएगा प्रतिपदा। अगला जो है आपका निम्नलिखित तत्सम तद्भव शब्दों का संगत युग्म है कौन सा, तो ये आपका सी ऑप्शन सही होगा, पर्यंक पलंग। पर्यंक जो है ये आपका तत्सम है, पलंग ये आपका तद्भव है। सी ऑप्शन यहाँ सही होगा। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या तीन, निम्नलिखित में से एक तद्भव शब्द कौन सा है, तो यहाँ आप देख सकते हैं आंसू जो है आपका ये तद्भव शब्द है, इसका तत्सम होता है अश्रु, तो ये ऑप्शन सही हो जाएगा आपका। नेक्स्ट है आपका कपित, कपित का तद्भव शब्द क्या होगा, तो यहाँ बी ऑप्शन सही हो जाएगा कैथा। अगला जो प्रश्न है निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द गुणवाचक विशेषण है, तो यहाँ आपका ए ऑप्शन सही हो जाएगा, उचित शब्द जो है ये आपका गुणवाचक विशेषण है। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा विशेषण संज्ञा से नहीं बना है, तो यहाँ जो है आपका सुंदर हो जाएगा, यह संज्ञा से नहीं बना है, सी विकल्प सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से किस वाक्य में उत्तमावस्था गुणवाचक विशेषण विशेष्य का प्रयोग किया गया है, तो इसका सही जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सही होगा, परमानंद कक्षा में सबसे होशियार छात्र है। अगला क्वेश्चन है आपका प्रश्न संख्या आठ जो है, सौर किस मूल शब्द से बना विशेषण है, तो यह आपका सूर्य शब्द से बना मूल विशेषण है, सी ऑप्शन सही होगा। अगला प्रश्न है आपका प्रश्न संख्या नौ, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द विशेषण है, तो यहाँ आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा, आग्नेय शब्द जो है आपका विशेषण है यह। नेक्स्ट है आपका प्रश्न संख्या दस, आकाश का Pryaywachi shabd क्या होगा, तो यहाँ हो जाएगा शून्य, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपका सोना का Pryaywachi shabd कौन सा होगा, तो कनक हो जाएगा, डी विकल्प सही हो जाएगा आपका। और नेक्स्ट है उसके प्राण पखेरु उड़ गए, इस वाक्य में पखेरु शब्द किसका पर्यायवाची है, तो पक्षी का हो जाएगा, ए ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सा शब्द चंद्रमा का पर्यायवाची नहीं है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी सलिल। सलिल जो है पानी का पर्यायवाची होता है, तो डी ऑप्शन जो है यहाँ सही होगा। नेक्स्ट है निम्नलिखित शब्दों में से एक शब्द माता का पर्यायवाची नहीं है, वह कौन सा है, तो यहाँ अम्बु हो जाएगा। अम्बु या माता का पर्यायवाची नहीं होता, यह किसका पर्यायवाची है, तो पानी का होता है। नेक्स्ट आपका भौतिक, भौतिक का विलोम शब्द क्या हो जाएगा, तो भौतिक का विलोम होगा आपका आध्यात्मिक, ये ऑप्शन सही होगा। अगला क्वेश्चन है प्रश्न संख्या सोलह, प्राची शब्द का विपरीतार्थक शब्द क्या होगा, तो प्रतीची हो जाएगा, बी विकल्प सही हो जाएगा यहाँ। नेक्स्ट आपका समष्टि का विलोम शब्द क्या हो जाएगा, तो समष्टि का व्यष्टि होगा, बी ऑप्शन सही होगा यहाँ। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से विलोम शब्दों की दृष्टि से एक युग्म गलत है, वह कौन सा है, तो यहाँ जो है आपका डी ऑप्शन जो है गलत है, अमी का यहाँ हलाहल दिया हुआ है, तो ये आपका गलत है।
नेक्स्ट आपका विलोम शब्द की दृष्टि से इनमें से सही युग्म कौन सा है? तो सही युग्म जो है आपका हो जाएगा ये ऑप्शन सही होगा, आकीर्ण विकीर्ण। नेक्स्ट आपका शुद्ध वर्तनी वाले शब्द का चयन करें, तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी देदीप्यमान, डी ऑप्शन सही होगा यहाँ। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से अशुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन सा है? तो यहाँ जो है पौराणिक आप देख सकते हैं, ये आपका अशुद्ध है, बाकी सभी सही है यहाँ। नेक्स्ट आपका निम्नलिखित वाक्यों में शुद्ध वाक्य कौन सा है, ये आपको जो है बताना है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी यहाँ से होगा, यह कविता अनेक भाव प्रकट करती है, ये आपका शुद्ध वाक्य है। अगला क्वेश्चन है आपका प्रश्न संख्या तेईस, निम्नलिखित में से एक वाक्य शुद्ध है, वह कौन सा है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए यहाँ, इसके बावजूद भी हमसे हिंदी लिखने में बहुत भूल हो जाती है, ये ऑप्शन जो है आपका सही हो जाएगा यहाँ। नेक्स्ट है अशुद्ध वाक्य का चयन कीजिए, तो इसका बी ऑप्शन सही होगा, देश की वर्तमान मौजूदा हालात ठीक नहीं है, ये आपका अशुद्ध है। और अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या पच्चीस, परंपरा से चली आ रही बात के लिए प्रयुक्त होने वाला शब्द कौन सा होगा? तो ये आपका अनुश्रुति होगा, डी विकल्प सही हो जाएगा यहाँ। नेक्स्ट है जिसके पास कुछ ना हो वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या होगा? तो यह हो जाएगा आपका अकिंचन, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपका स्वेद से उत्पन्न होने वाला वाक्यांश के लिए एक शब्द होगा, तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए स्वेदज। अगला प्रश्न है अब आपका प्रश्न संख्या अट्ठाईस, निम्नलिखित में से किस वाक्यांश के लिए एक शब्द दुर्निवार प्रयुक्त होता है? तो ए विकल्प सही होगा यहाँ, जिसे दूर करना कठिन हो उसके लिए एक शब्द क्या हो जाएगा? तो दुर्निवार होता है, ए ऑप्शन सही होगा यहाँ। अगला क्वेश्चन आप देखते हैं प्रश्न संख्या उनतीस, अपरिणीत शब्द निम्नलिखित में से किस वाक्यांश के लिए प्रयुक्त होता है? तो बी ऑप्शन सही हो जाएगा, जिसका विवाह न हुआ हो उसके लिए जो है अपरिणीत प्रयुक्त होता है। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से तत्सम शब्द कौन सा है? तो यहाँ जो है आपका जीर्ण सही हो जाएगा, झीना का तत्सम होता है जीर्ण, बी ऑप्शन सही होगा। अगला क्वेश्चन आपका, अगहन का तत्सम रूप कौन सा होगा? तो अग्रहायण हो जाएगा, ए ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से एक तद्भव शब्द कौन सा है? प्रश्न संख्या बत्तीस का, तो सी ऑप्शन सही हो जाएगा, चौदह शब्द जो है यह आपका तद्भव शब्द है। अगला क्वेश्चन है आभ्यंतर का तद्भव शब्द क्या होगा? तो यह हो जाएगा भीतर, आभ्यंतर का तद्भव क्या होगा? तो भीतर हो जाएगा। अगला है आपका करपट का तद्भव रूप क्या होगा? तो कपड़ा जो है हो जाएगा, कपड़ा का तत्सम क्या होता है? तो करपट हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका वह बहुत खाता है, इस वाक्य में बहुत शब्द किस प्रकार का विशेषण है? तो बहुत यह अनिश्चित परिमाणवाचक विशेषण है, डी विकल्प सही हो जाएगा यहाँ। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित वाक्यों में से वह वाक्य चुनिए जिसमें गुणवाचक विशेषण का प्रयोग किया गया है। तो यहाँ ए विकल्प सही होगा आपका, वह नटखट बालक संगीत नहीं सुन रहा है, यहाँ जो है आपका गुणवाचक विशेषण हो जाएगा नटखट।
अगला क्वेश्चन अब देखते हैं। तो यहाँ जो है प्रश्न संख्या सैंतीस, सतीश चंचल बालक है, इस वाक्य में चंचल शब्द क्या है? तो चंचल गुणवाचक विशेषण है, बी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ। अगला क्वेश्चन है, मानसिक विशेषण किस मूल शब्द से बना हुआ है? तो यह आपका मानस से बना हुआ है, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, चारित्रिक विशेषण शब्द का मूल शब्द कौन सा होगा? तो चरित्र हो जाएगा, ए ऑप्शन सही होगा यहाँ। और अगला क्वेश्चन है, मीमांसा का सही पर्यायवाची क्या होगा? तो यह हो जाएगा आपका स्वरूप, ए ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ। नेक्स्ट है, बिजली का पर्यायवाची शब्द क्या हो जाएगा? तो सौदामिनी हो जाएगा, बी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ। और अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द लक्ष्मी का पर्यायवाची नहीं है? तो यहाँ भारती हो जाएगा, डी ऑप्शन सही हो जाएगा। भारती जो है सरस्वती का पर्यायवाची होता है। नेक्स्ट है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द कपड़ा का पर्यायवाची नहीं है? तो यहाँ वासन जो है सही हो जाएगा, वासन कपड़ा का पर्यायवाची नहीं होता, वसन होता है, वस्त्र होता है और आपका पट होता है। नेक्स्ट है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द मेघ का पर्यायवाची नहीं है? तो यहाँ हो जाएगा आपका ए ऑप्शन सही, पयोधर। पयोधर मेघ का पर्यायवाची नहीं है। अगला क्वेश्चन है, आविर्भूत का सही विलोम शब्द क्या होगा? तो इसका विलोम हो जाएगा तिरोभूत, सी विकल्प सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, क्षणिक का सही विलोम क्या होगा? तो क्षणिक का विलोम हो जाएगा शाश्वत, बी ऑप्शन सही हो जाएगा प्रश्न संख्या छियालीस का। अगला प्रश्न अब देखते हैं, प्रश्न संख्या सैंतालीस। तो अग्रज का विलोम शब्द यहाँ बताना है। तो अग्रज मतलब होता है आपका बड़ा भाई, अनुज हो जाएगा, छोटा भाई, सी ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से विलोम शब्दों की दृष्टि से एक युग्म गलत है, वह कौन सा है? तो अड़तालीस का डी ऑप्शन आपका गलत है, अनुचर परिचर दिया गया है, बाकी सभी सही है। मौन का मुखर होता है, शानदार का शर्मनाक और बर्बर का सभ्य। नेक्स्ट आपका विलोम शब्दों की दृष्टि से इनमें से एक युग्म गलत है, वह कौन सा है? तो सी ऑप्शन जो है आपका गलत है, आच्छादित का परिच्छिन्न दिया गया है, ये आपका गलत है। अगला है आपका वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द आपको बताना है क्या होगा? तो यहाँ बी ऑप्शन सही हो जाएगा प्रश्न संख्या पचास का विवर्त। विवर्त जो है आपका शुद्ध है, बाकी चिन्ह जो है आपका गलत लिखा हुआ, अनुगृहीत नहीं अनुगृहीत होता है, बिरहड़ी नहीं बृहड़ी होता है, तो बी ऑप्शन यहाँ सही होगा। नेक्स्ट आपका शुद्ध वर्तनी वाले शब्द का चयन करें, तो डी विकल्प इसका सही हो जाएगा आपका ज्योत्सना, आप देख सकते हैं यहाँ डी ऑप्शन सही होगा। अगला क्वेश्चन है आपका, वर्तनी की दृष्टि से कौन सा शब्द अशुद्ध है? तो यहाँ आपका सी ऑप्शन सही हो जाएगा, उत्कर्षता नहीं होता है यहाँ, सी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका कि निम्नलिखित में से एक शुद्ध वाक्य है, वह है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए यहाँ से हो जाएगा, प्रत्येक विद्यार्थी को चाहिए कि वह हिंदी की अनेक पुस्तकें पढ़ें। तो यहाँ जो है आपका ये ऑप्शन सही हो जाएगा प्रश्न संख्या तिरपन का। अगला क्वेश्चन देखते हैं, प्रश्न संख्या चौवन जो है, तो निम्नलिखित में से एक वाक्य अशुद्ध है, वह है, तो यहाँ आपका सी ऑप्शन अशुद्ध है, उसके घर के पास एक मिठाई की दुकान है, ये आपका अशुद्ध है। यहाँ होना चाहिए उसके घर के पास मिठाई की एक दुकान है, तो ये आपका जो है शुद्ध होता, सी ऑप्शन अशुद्ध है यहाँ। नेक्स्ट है आपका, जिसका कोई शत्रु नहीं जन्मा है वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या होगा? तो आप सबको पता होगा अजात शत्रु सही हो जाएगा यहाँ। नेक्स्ट है, खोज करने वाला इस वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या हो जाएगा? तो अन्वेषक होता है, ये ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका प्रश्न संख्या संतावन, जिसकी गिरवा सुंदर हो वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या हो जाएगा? तो सुग्रीव होगा, बी विकल्प सही हो जाएगा आपका। अगला प्रश्न है, जिसका अनुभव इंद्रियों द्वारा ना हो सके इस वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या हो जाएगा? तो अतीन्द्रिय होगा, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन है, वाक्यांशों और उनके लिए प्रयुक्त शब्दों के लिए के निम्नलिखित युग्मों में सही युग्म का चयन कीजिए। तो यहाँ जो है आपका पहला जो दिया गया है कि जो स्त्री अभिनय करे अभिनेता, गलत है, अभिनेत्री होना चाहिए। जो व्याकरण जानता हो व्याकरणिक नहीं, व्याकरण उसे कहा जाता है, वैयाकरण, तो ये भी जो है आपका गलत है। आँखों से परे, तो जो है यहाँ प्रत्यक्ष दिया गया है, ये भी गलत है। लौट कर आया हुआ के लिए जो है प्रत्यागत, ये सही है आपका, डी ऑप्शन सही हो जाएगा। और लास्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से तत्सम शब्द कौन सा है? तो यहाँ जो है आपका डी ऑप्शन देख सकते हैं आप, ऊँट का तत्सम क्या होता है? तो ओष्ठ हो जाएगा, डी ऑप्शन यहाँ सही हो जाएगा। तो ये थे जो है आपके हिंदी के कुल साठ प्रश्न। तो दोस्तों जो है आप लोगों के कितने प्रश्न जो है सही हुए हैं हिंदी में, तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और यदि आप हमारे चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिल जाए। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।